गांव रामपुरा रेणु में मतदान के दौरान बूथ एजेंट से मारपीट, फर्जी मतदान की बात को लेकर हमला करने का आरोप। Churu लोकसभा क्षेत्र के भालेरी थाना अंतर्गत गांव रामपुरा रेणु में मतदान के दौरान बूथ एजेंट से मारपीट करने का मामला सामने आया है। गांव रामपुरा रेणु के बूथ एजेंट अनूप जाखड़ को घायल हालत में Churu के राजकीय भरतिया जिला अस्पताल के आपातकालीन वार्ड लाया गया, जहां चिकित्सकों व नर्सिंग स्टाफ ने उसका उपचार शुरू किया। अस्पताल में घायल अनूप जाखड़ ने बताया कि बीती रात गांव बीकासी के बलवीर सिंह और उमेद सिंह ने धमकी दी थी कि बूथ पर अगर एजेंट के तौर पर बैठ गया तो गांव में रहने नहीं देंगे, हम फर्जी वोट डालेंगे तो डालेंगे। अनूप ने बताया कि इसके बाद शुक्रवार को जब वह बूथ एजेंट के तौर पर पोलिंग बूथ पर बैठा था तो कान सिंह आया, जिसने कहा कि हम फर्जी वोट डालेंगे, चुपचाप बैठे रहना वरना तुझे जचा देंगे। इसके बाद वहां मीटिंग करने लगे तो मैंने पुलिस को कहा कि इन्हें कह दो कि बाहर जाकर मीटिंग करें। इसके बाद इन्होंने गाली गलौज निकाली। इतने में नरपत सिंह और नाहर सिंह ने मारपीट की और टेबल उठाकर उसके सिर पर वार कर दिया। अनूप जाखड़ ने बताया कि उसने मारपीट के संबंध में भालेरी पुलिस को परिवाद दिया है। इधर मौके पर एरिया मजिस्ट्रेट और मोबाइल पुलिस जाब्ता पहुंचा और मतदान शुरू करवाया जा सका।